हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि pregnancy me relation बनाते समय हमें किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि pregnancy के दौरान महिला की बॉडी में बहुत ही तरीके के हार्मोनल चेंजेस आते हैं, जिसकी वजह से कभी उनमें relation banane की इच्छा होती है तो कभी नहीं होती है। Pregnancy me relation banana सही है या नहीं, या फिर इससे आपके होने वाले बेबी को कितना नुकसान हो सकता है, ये सारे सवाल हर pregnant महिला के मन में कभी ना कभी तो आते ही हैं। इसको लेकर आपकी और आपके हस्बैंड के बीच में कभी-कभी कोई मनमुटाव भी हो जाता है। इसलिए मैं आज आपको इन सारे सवालों से टेंशन फ्री करने आई हूँ। मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपको pregnancy me relation banana चाहिए या फिर नहीं बनाना चाहिए, और अगर बना सकते हैं तो उस टाइम आपको क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। उसके लिए आप हमारी वीडियो पूरी जरूर देखें। फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान relation banana safe तो होता है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ, क्योंकि अगर जब तक आप हेल्दी हो और आपके डॉक्टर आपको relation banane के लिए मना नहीं करते हैं, आप relation बना सकते हैं जब आपका मन करे, क्योंकि यूट्रस में शिशु एमनियोटिक थैली के साथ साथ आपके यूट्रस के घर में सेफ रहता है। Relation banane से आपके बच्चे को कोई निगेटिव असर नहीं होता। इसलिए कभी-कभी कुछ डॉक्टर खुद आपको pregnancy के लास्ट हफ्तों में relation ना बनाने की सलाह देते हैं, क्योंकि उसके अनुसार प्रोस्टाग्लैंडिन्स नामक सीमन हार्मोन कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा देते हैं। आमतौर पर pregnancy की पहली तिमाही में relation banana safe तो होता है, क्योंकि इस दौरान आपका जो पेट का साइज है वो ज़्यादा नहीं बढ़ता है, लेकिन फिर भी डॉक्टर्स आपको स्टार्टिंग में दो से तीन हफ्तों तक relation ना बनाने की एडवाइस देते हैं। इसके बाद आप अगले तीन महीने तक बिना किसी टेंशन के relation बना सकते हैं। फिर भी आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि होता ये है कि जो स्पर्म एग को फैलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइज करता है, जिससे एम्ब्रियो बनता है, वो यूट्रस की लाइनिंग पर जाकर चिपक जाता है। ये चने के आकार का होता है। तीन महीने तक ये इतना डेवलप हो जाता है कि इतना बड़ा हो जाता है, वो प्राइवेट पार्ट से बाहर भी आ सकता है। ऐसे में अगर कपल शुरुआती तीन महीने में relation बनाते हैं तो relation बनाते समय जोर से झटका लगने पर छोटा सा एम्ब्रियो बाहर आ सकता है, जिससे आपको मिसकैरेज होने का खतरा बना रहता है। इसलिए शुरुआती तीन महीने में relation जितना अच्छा होता है उतना ही इसमें सावधान रहने की ज़रूरत होती है। Pregnancy me relation banane के दौरान ऐसी पोजीशन में रहें जिससे बच्चे पर किसी भी तरीके का कोई प्रेशर ना पड़े।
इसके अलावा pregnancy की दूसरी तिमाही तक आते आते प्रेग्नेंट महिला के हार्मोन्स में कई तरीके के चेंजेस आने लगते हैं, जिससे उनको कभी relation banane की इच्छा ज़्यादा होने लगती है तो कभी बिल्कुल मन नहीं करता। और दूसरी तिमाही में आपका बच्चा इतना बड़ा हो गया होता है कि वो यूट्रस की लाइनिंग पर अटैच हो जाता है, जिसके बाद वो निकल नहीं सकता। इसलिए दूसरी तिमाही में आप relation के लिए ऐसी पोजीशन चुनें कि होने वाले बच्चे को किसी भी तरीके का खतरा ना हो। इसके बाद pregnancy की तीसरी तिमाही में relation banana रिस्की होता है, क्योंकि सातवें महीने तक शिशु काफ़ी विकसित हो चुका होता है, मूवमेंट करने लगता है, हाथ पैर हिलाने लगता है, लात मारने लगता है, यहाँ तक कि उसका सर भी नीचे की ओर खिसकने लगता है। ऐसी पोजीशन में अक्सर डॉक्टर relation banane के लिए मना कर देते हैं। तीसरी तिमाही में बच्चे का आकार भी काफ़ी बढ़ जाता है और उसका सिर भी नीचे की ओर आ जाता है। ऐसे में relation banane से बेबी को नुकसान पहुंच सकता है और इस समय में relation banane से कोई गर्भवती महिलाएं मिसकैरेज का शिकार हो जाती हैं। इसलिए बेहतर है कि आप चौथे से सातवें महीने तक relation बनाएं, वो भी पूरी सेफ्टी के साथ। अभी तक हमने ये जाना कि pregnancy me relation बनाते समय आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए। अब इसके बाद हम ये बात करते हैं कि pregnancy me relation banane से आपको क्या फ़ायदे होते हैं। तो सबसे पहली बात कि pregnancy me relation banane से माँ और बच्चे दोनों को ही अच्छा फील होता है। Relation banane के दौरान ऑर्गेज्म एंडोर्फिन हार्मोन्स रिलीज करता है, जो माँ और बच्चे को खुश रखता है। इसके अलावा pregnancy के दौरान relation banane से इम्यूनिटी सिस्टम भी अच्छा होता है। एक research में ये पाया गया है कि relation banane से बॉडी में आईजीए बढ़ता है। आईजीए एक एंटीबॉडी है जो pregnancy में सर्दी, जुकाम के अलावा प्रेग्नेंट महिला को कई बीमारियों से दूर रखती है। इसके अलावा pregnancy me relation banane से आपका बीपी कंट्रोल में रहता है, क्योंकि हाई बीपी माँ और होने वाले बच्चे दोनों के लिए खतरनाक होता है। इसलिए pregnancy me relation banane के लिए आप सबसे पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।